दोस्तों, इस वर्ष देश को आज़ाद होने में पूरे 75 वर्ष हुए और इस खुशी में पूरा हिंदुस्तान इस वर्ष के आज़ादी को अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है। हम लोग बहुत ही खुशनसीब हैं कि आज़ाद भारत में पैदा हुए। दोस्तों, आज मैं 14 अगस्त 1947 की रात का वो सच बताने वाला हूँ जिसे पूरा हिंदुस्तान जानना चाहेगा, जिस रात ने इतिहास, भूगोल सब कुछ बदल कर रख दिया। दिल्ली में 14 अगस्त की शाम से ही जोरदार बारिश हो रही थी। रात 9 बजते बजते रायसीना हिल्स पर करीब 5 लाख लोगों का हुजूम जमा हुआ था। बारिश अब भी जारी थी। रात को करीब 10 बजे सरदार पटेल, जवाहरलाल nehru, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और लॉर्ड माउंटबेटन वाइसराय हाउस पहुंचे। 14 अगस्त 1947 की रात 12 बजने में कुछ ही मिनट बाकी थे, तब वहां जवाहरलाल nehru ने दो लाइन कहकर अपना प्रवचन शुरू किया।
At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, or in India will awake to life very substantially.
और 15 अगस्त का ये दिन भारत के लिए ढेरों सारी खुशियां लेकर आया। 190 सालों बाद ब्रिटिश हुकूमत से देश को आज़ादी मिली थी, लेकिन जितना खुशी का जश्न था उतना ही कहीं गम भी था दोस्तों, क्योंकि भारत ने अपना 3,46,737 किलोमीटर स्क्वायर का पूरा विस्तार एरिया और करीब 8 करोड़ 15 लाख लोगों को एक ही रात में गंवा दिया था। देश दो टुकड़ों में विभाजित हो गया था, हिंदुस्तान और पाकिस्तान। दोस्तों, भारत को आज़ादी यूं ही नहीं मिली है, इसके लिए न जाने भारत के कितने सपूतों ने अपनी जान कुर्बानी में लगा दी थी, जैसे चंद्रशेखर आज़ाद, अशफाक उल्ला खां, भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, खुदीराम बोस। इस तरह के सैकड़ों वीर पुरुषों ने अपनी जान कुर्बानी दे करके और ये हमें आज़ादी दिलाई। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।